सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें एक कंगारू नहर में डूपता इससे पहले ही एक व्यक्ति ने आकर उसकी जान बचाई वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक कंगारू नहर किनारे बैठा है उसे देख लगता है कि वो काफी डरा हुआ है तभी एक व्यक्ती की नजर उस पर पड़ती है और वो बोट की सायता से उस तक पहुचता है लेकिन वो काफी डरा हुआ है जिसकी वजह से वो उस देखते ही दूर भागने लगता है लेकिन जब उसे लगता है की यह व्यक्ति उसकी जान बचाने आया है तो वह उसके पास जाता है जैसे ही वह उस व्यक्ति के पास आता हैं तो व्यक्ति उसे धीरे धीरे पकड़ता है और वहां से बाहर लाता है लेकिन वो कंगारू काफी समय से नहर में था जिस कारण वो बिमार हो जाता है जिसके बाद वो व्यक्ति उसे दवाई भी देता है दवाई देने के थोड़ी देर बाद वो कंगारू पहले की तरह पूरी त चलने लगता है और वहां से फोरण ठीक होते ही चले जाता है अगर ये व्यक्ति समय पर नहीं आता तो उस कंगारू की जान भी जा सकती थी लेकिन जैसे ही इस व्यक्ति की नजर उस बेजुबान पर पड़ी तो उससे उसका दर्द देखा नहीं गया और उसने उसकी जान समय रहते नहीं आता तो वो यूहीं वहां पर फसा रहता लेकिन इसने उसकी मदद की और साबित किया कि आज भी लोगों में इंसानियत जिन्दा है जो के वाकई में काबिले तारीफ है इस वीडियो को जो कोई भी देख रहा है वो इस व्यक्ति की जम कर तारीफ कर रहा है और इसे दिल से दुआ दे रहा है साथ ही इस वीडियो को लोगोंने सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लाटफॉर्म पर भी जम कर शेयर किया ताकि और लोग भी इस वाइरल वीडियो को देख सके और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर करे इतना ही नहीं बलकि लोगों ने इस वीडियो को देखने के बाद अलग-अलग तरह के रियाक्शन भी दिये आपको ये वाइरल वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ ही हमारे आमादमी पेश को फॉलो करें और इस वाइरल वीडियो को जादा से जादा शेयर करें